नमस्कार, मैं doctor Narendra Kumar, drawing and painting में हम चर्चा कर रहे हैं अभी BA Part1st के प्रिंसिपल्स ऑफ कंपोजिशन के अंदर इसका जो सेकंड प्रिंसिपल्स है हारमोनी, यानी सामंजस्य के बारे में हमारे चर्चा चल रही है कि सामंजस्य का स्वरूप कैसा होता है, फिर सामंजस्य का महत्व क्या है, इन पे हम चर्चा कर चुके हैं। अब हम जैसे आगे चल रहे हैं कि जैसे बताया सामंजस्य के अंतर्गत चित्र के सभी तत्व रेखा, रूप, वर्ण, तान व पोत इत्यादि अपनी अपनी भूमिका निभाते हैं, जिससे सामंजस्य व्यवस्था बनी रहे। अब ये जो जो तत्व हैं, इन तत्वों के बारे में बताते हैं कि इस तत्व किस तरह से ये सामंजस्य बिठाते हैं। जैसे बताएं थे <clears throat> तो पहला रहेगा तत्व जैसे रेखा सामंजस्य। तो एक कंपोजिशन में, एक पेंटिंग में रेखाओं के द्वारा किस तरह से सामंजस्य बनाया जाता है, किस तरह से सामंजस्य रख सकते हैं, कैसे बना सकते हैं। तो रेखाओं को तीन मुख्य श्रेणियों में बांटा जा सकता है। पहला है जैसे आवृत्ति रेखाएं। तो रचना में एक ही दिशा में गतिशील एक समान रेखाएं आवृत्ति या पुनरावृत्ति का प्रभाव उत्पन्न करती है। यानी कि कोई भी जो रेखा है, लाइन्स है, तो एक दिशा में गतिशीलता या समान रेखाएं आवृत्ति या पुनरावृत्ति का प्रभाव उत्पन्न करती है। यानी कि एक ही समान एक रूप से अगर रेखाएं बनाएंगे एक दिशा के अंदर, तो वो एक तरह से आवृत्ति या जो समान जो है मतलब वो उसके अंदर पुनरावृत्ति का प्रभाव उत्पन्न करती है। और दूसरी है अवरोधक रेखाएं, यानी कि जो निरंतर विपरीत दिशाओं की ओर जाने वाली रेखाएं अवरोध उत्पन्न करती है। यानी कि, कि जो निरंतर विपरीत दिशाओं की ओर, यानी कि जो सीधी जाके और फिर एकदम से वो घुमाव दे देती है, मुड़ जाती है, तो वो अवरोधक रेखाएं कहलाती है। तो इस तरह से मतलब कंपोजिशन में किस तरह से ये जैसे निरंतर विपरीत जो दिशा की ओर जाने वाली रेखाएं अवरोध उत्पन्न करती है, यानी कि जो सीधे जाके वो एकदम टर्न कर लेती है। और तीसरी जो रेखाएं हैं, तीसरी प्रकार की रेखाएं हैं, वो है संधि रेखाएं। तो ये वो रेखाएं हैं जो गतिरोध के प्रभाव को मृदु बनाती है, यानी कि कोई गति है अगर उस गति को संधि रेखाएं आपस में जैसे मिलाती है, जिनको बोल सकते हैं हम एक तरह से। तो ये रेखाएं आपस में, इन रेखाओं जैसे जो भी गतिरोध है, रेखाओं व आवर्ती रेखाओं को व्यवस्थित करके व परिवर्तित करके उन्हें आवश्यकता अनुसार अन्य दिशाओं की ओर प्रेरित किया जाता है और इससे कलाकृति के प्रभाव में मधुरता आती है <clears throat> और संयोजन में आकर्षण पैदा होता है। इसी प्रकार कला रचना में विभिन्न भार यानी कि वेट वाली रेखाओं के प्रयोग से भी सामंजस्य प्रयोग प्राप्त किया जा सकता है। यानी कि आवर्ती रेखाओं, गतिरोधक रेखाओं, संधि रेखाओं का संयोजन आकर्षक आकृतियों को जन्म देता है। तो इस तरह से जो एक कंपोजिशन, एक पेंटिंग से उनको उनके अंदर कि रेखाओं द्वारा कैसे सामंजस्य बिठाया जाता है। जैसे पहले मैंने बताया आवर्ती रेखाएं, है ना, दूसरा है अवरोधक रेखाएं। अवरोधक रेखाएं बताया जैसे एक जाके अगर टर्न कर लेती है, जो अवरोध उत्पन्न करे कंपोजिशन में या पेंटिंग में।
और तीसरी बताया जैसे संधि रेखाएँ। तो ये जो गतिरोधक रेखाओं और आवर्ती रेखाओं को व्यवस्थित करके व परिवर्तित करके उन्हें आवश्यकता अनुसार अन्य दिशाओं की ओर प्रेरित किया जाता है और इससे कलाकृति के प्रभाव में जैसे मधुरता आती है और संयोजन में आकर्षण भी पैदा होता है। तो इसी प्रकार जैसे कला रचना में विभिन्न जैसे बाहर, हमें एक तरह से बाहर से मतलब होता है कि एक एस्थेटिक सेंस बाहर होता है, एक आंखों में हमें जैसे नजर आता है रेखाओं के द्वारा, कहीं पे किस तरह की रेखाएं भारी मोटी रेखा कर दी तो इस तरह से मोटी बारीक रेखा, तो उनसे भी हमें एक तरह से वो एस्थेटिक्स बैलेंस यानी कि बाहर वेट रेखाओं का नज़र प्रयोग मतलब आता है। तो जो वेट वाली रेखाओं के प्रयोग से भी सामंजस्य प्राप्त किया जा सकता है, कहीं पे जैसे भारी करके कहीं पे बैलेंस करके उनका वो किया जा सकता है। और आवर्ती रेखाएं जैसे मैंने बताया था पूर्व में, आवर्ती रेखाएं, गतिरोधक रेखाएं और संधि रेखाओं का संयोजन आकर्षक आकृतियों को जन्म देता है। अब दूसरा जो उनका चित्रकला का जो दूसरा टॉपिक है अपने तत्व का, वह है कि रूप सामंजस्य यानी कि फॉर्म। तो एक फॉर्म के द्वारा किस तरह सामंजस्य आपस में बिठाया जाता है। तो चित्र व्यवस्था बनाए रखने के लिए जैसे आकृति सामंजस्य भी अत्यंत आवश्यक है, यानी कि फॉर्म। एक कोई भी कंपोजिशन है या जो पेंटिंग्स हैं, उस पेंटिंग के अंदर जैसे किस तरह की जो हमारी जो सब्जेक्ट के अनुसार उसके जो फॉर्म है, उसके जो आकृतियाँ, चाहे महिला है, पुरुष है, पशु है, पक्षी है, जानवर है, ट्रायंगल है, स्क्वायर है, तो जो जिस रूप में जो फॉर्म है तो उस फॉर्म यानी कि रूप या जो रूप सामंजस्य है, तो इन फॉर्म के द्वारा किस तरह से सामंजस्य बैठाया जाता है, किस तरह का इनमें आपस में सामंजस्य हो। <clears throat> तो चित्र में व्यवस्था बनाए रखने के लिए आकृति सामंजस्य भी आवश्यक है, यानी उस फॉर्म, आकृति फॉर्म सामंजस्य भी आवश्यक है, अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि प्रत्येक चित्र में मुख्य व सहायक रूपाकार होते हैं और रूपाकारों की ऐसी व्यवस्था जिसमें मुख्य व सहायक रूपाकार परस्पर पूरक का कार्य करें तो यह सामंजस्य के अंतर्गत आती है। यानी कि जो भी कोई भी फॉर्म है, जो भी कोई रूप है और जिसकी जिनकी ऐसी व्यवस्था हो जिसमें मुख्य और सहायक यानी कि जो बड़ी फॉर्म है उसके साथ में छोटी आकृतियाँ, छोटे फॉर्म्स हैं, तो वो इस तरह का मतलब आपस में परस्पर पूरक का कार्य करें आपस में एक दूसरे से, तो यह सामंजस्य के अंतर्गत आती है, अंतर्गत आती है। और <clears throat> इसके लिए यह आवश्यक है कि बड़ी जो रूपाकृतियाँ हैं यानी बड़ी जो फॉर्म्स हैं चित्रभूमि के आकार के अनुरूप, यानी कि जो चित्र है उसकी भूमि है, चित्रभूमि है, जो हमारी स्पेस है, उस इस, उस स्पेस के आकार के अनुरूप वह अधिक विरोधी स्वभाव की न हो। छोटे रूपाकारों में विविधता <clears throat> व विरोधाभास भी दिखाया जा सकता है। तो इसी प्रकार छोटे व बड़े रूपाकार परस्पर संबद्ध हो और अमूर्त रचनाओं में, यानी जो एब्स्ट्रैक्ट आर्ट, एब्स्ट्रैक्ट जो फॉर्म्स होते हैं, <clears throat> अमूर्त संरचनाओं में भी प्रमुख व सहायक रूपाकारों में सामंजस्य आवश्यक होता है। और अगला जो तत्व है, जैसे कि एक जैसे ये सारे वो चीज़ें हैं जो चित्र के अंदर या कंपोजिशन के अंदर हमारे बनाने के लिए एक महत्वपूर्ण तो बताया, जैसे सारी जो चित्रकला रेखा, रूप, वर्ण, तान, पोत। तो जैसे पहला चीज़ बताइए कंपोजिशन के अंदर महत्वपूर्ण जो चीज़ है रेखा है। तो रेखाओं का आपस में किस तरह सामंजस्य हो, रेखाएं कितनी तरह की है जिसमें अपन सभी रूप से मिलके वो एक सामंजस्य का उत्पन्न करे, हारमोनी एक बने रहे। दूसरा जैसे फॉर्म की हारमोनी, यानी फॉर्म का सामंजस्य, यानी आकृतियों का, फॉर्म से मतलब आकृतियों का किस तरह से आपस में समन्वय, किस तरह से आपस में सामंजस्य हो। तो चाहे छोटी आकृति है, बड़ी आकृति है, उसको किस जगह रखना है, कि छोटी को किस कहाँ ले जाना, हमारी जो स्पेस है उस स्पेस के हिसाब से उनको सामंजस्य बनाना है। <clears throat> अब तीसरा है जैसे पोत यानी टेक्सचर्स। तो एक कलाकृति में पोत यानी टेक्सचर्स के सृजन से उसके प्रभाव को द्विगुणित किया जा सकता है, यानी कि टू डायमेंशनल उसका जो वो दिखाया जाता है, दिखाया जा सकता है, द्विगुणित द्विगुणित किया जा सकता है। यानी प्रकृति में अनेक प्रकार के पोत यानी टेक्सचर्स उपलब्ध हैं। <clears throat> जैसे चित्र में आकर्षण पैदा करने के लिए मोटे, चिकने, कठोर, बारीक इत्यादि विभिन्न प्रकार के पोत बनाए जा सकते हैं। परंतु चित्र के सामंजस्य के लिए ये आवश्यक है, यानी कि जो चित्र है, जो कंपोजिशन है, जो थीम्स हैं, जो विचार है, जो थॉट्स हैं, जो क्रिएटिविटी है, तो उसके लिए ये आवश्यक है कि सामंजस्य के लिए आवश्यक है कि केवल उन्हीं पोत का प्रयोग किया जाए जो एक दूसरे से मेल खाते हो। यानी कि चीज़ें बहुत सारी है नेचर के अंदर, प्रकृति के अंदर भी, हमारे सामने भी है। अब टेक्सचर्स हम कलर्स के द्वारा बना सकते हैं, हम लाइन के द्वारा बना सकते हैं, डॉट डॉट्स के रूप में, लेकिन हमें उन्हीं पोत का वहाँ पे इस्तेमाल करना है जो उस पेंटिंग यानी उस कंपोजिशन के, के साथ में एडजस्ट हो रहे हो, उसका जो आपस में सामंजस्य वो बिठाया जा सके आपस में, यानी कि वो एक दूसरे मेल खाते हो। और परस्पर सामंजस्य वाले पोत का चयन या सृजन कलाकृति को आकर्षक बनाता है। यानी कि अगर जैसे उसके जो मेल खाने वाला अगर टेक्सचर्स बनाने में यूज़ कर रहे हैं तो वो उस जो कलाकृति है, वो जो कंपोजिशन है, उसको वो आकर्षक बनाता है। और एक कुशल चित्रकार यानी जो परफेक्ट आर्टिस्ट है, वो अत्यंत सावधानी पूर्वक उन पोत का भी प्रयोग कर सकता है जो आपस में मेल न खाते हो। लेकिन इसके लिए क्या है कि एक चित्रकार जो पारंगत चित्रकार है, जो एक्सपर्ट चित्रकार और विशेषज्ञ हैं, वो इन चीज़ों का उपयोग या प्रयोग एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। जो आपस में मेल नहीं खाते उनको भी वो एडजस्ट कर सकते हैं। उसके लिए जो एक पारंगतता का होना आवश्यक है। तो ये कह सकते हैं कि जो एक जैसे परंतु कुशल चित्रकार जो बताया ना मैंने, इस विशेष यानी कि एक्सपर्ट्स हैं जो पारंगत हैं, <clears throat> तो वो उनके लिए कहा गया कि वो जो मेल नहीं खाने वाले ऐसे टेक्सचर्स को भी वो उसमें कंपोजिशन में सामंजस्य बिठा सकते हैं। जैसे चिकने और कठोर पोत, यद्यपि इसके लिए अत्यंत सावधानी यानी कि मैंने बताया ना जो पारंगतता होना आवश्यक है, उसकी इसके अंदर कुशलता कितनी है एक चित्रकार की। अब जैसे है विचार सामंजस्य, तो एक पेंटिंग के अंदर किस तरह से अपने विचारों का सामंजस्य बनाया जाए, तो कलाकृति में विचार सामंजस्य का विशेष महत्व है। यानी कि चित्र के तत्वों, रेखा, रूप, वर्ण, पोत आदि के मध्य सामंजस्य का महत्व तभी हो सकता है जब वे सभी उसमें निहित विचार के अनुसार या निहित विचार के अनुरूप ढली हुई प्रयुक्त हो और प्रत्येक आकृति व तत्व उसी के विचार को पोषित करते हो। उदाहरण के लिए जैसे मान लो कोई गांव का दृश्य है तो सभी रूपाकृतियाँ यानी सभी फॉर्म्स गांव के अनुरूप ही बनाई जाएगी, अन्यथा विचार सामंजस्य उत्पन्न नहीं होगा। तो ये कहने का मतलब है कि जो भी कंपोजिशन है उस कंपोजिशन के अंदर विचार का तालमेल, विचार का सामंजस्य होना भी बहुत ज़रूरी है कि जो विषय के अनुसार, जो सब्जेक्ट के अनुसार जो चीज़ बना रहे हैं तो वो जो भी तत्व हैं, रेखा, रूप, वर्ण, तान, पोत के के माध्यम से सामंजस्य का मतलब तभी हो सकता है जब उसमें जो निहित विचार है, जो कंपोजिशन के अंदर जो बनाने वाला चित्रकार है, तो उस चित्रकार का क्या विचार है, उसके क्या थॉट है, क्या फीलिंग्स है, क्या एक्सप्रेशंस है और क्या उसका विचार है, उसके अनुसार ही वो सारी चीज़ें उसके अनुरूप वो चलती हुई उसमें नजर आए। तो निहित विचार के अनुरूप ही ढली हुई हो, प्रयुक्त हो और प्रत्येक आकृति व तत्व उसी विचार को पोषित करते हो। यानी कि जो जिस विचार को वो प्रकट करना चाह रहा है आर्टिस्ट, यानी जो फीलिंग्स को या जो सब्जेक्ट्स को जिसको वो बनाना चाह रहा है, तो वो उन तत्वों के माध्यम से वही रूप उसमें नज़र आना हो। जैसे बताया कि कोई गांव का दृश्य मान लो, तो उस गांव के दृश्य में उसकी जो रूपाकृतियाँ हैं, जो आकृतियाँ हैं, उस गांव के अनुरूप ही बनाई जाएगी, तभी वो उसका सामंजस्य उसमें नज़र आएगा, अन्यथा विचार का यह सामंजस्य उत्पन्न नहीं होगा। अब जैसे है वर्ण सामंजस्य और उसके बाद में वर्ण सामंजस्य जैसे विधियां हैं, तो ये उसके बारे में हम चर्चा आगे वाले उसमें करेंगे। धन्यवाद।